हेलो गाइस, कैसे आप लोग, कैसे चल रही सबकी पढ़ाई? एकदम बढ़िया, एकदम मजेदार। तो my name is Sanjeev Pandey और स्वागत है आपका अपने प्यारे से चैनल में, खूबसूरत से चैनल में, JR College में, जो कि पार्ट है jrtutorials का। ओके, सो लास्ट लेक्चर में हम लोग ने एंड किया था तुम्हारा थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर, और उसको थोड़ा सा टाइम हो गया। अगर हम लोग देखने जाए तो लास्ट टू वीक से हम लोग ने कोई भी लेक्चर अपलोड नहीं किया है फॉर इलेवेंथ स्टैंडर्ड, उसके लिए सॉरी, क्योंकि हम लोग ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का जो रिवीजन चल रहा था, उनका जो चैप्टर कंप्लीटेशन था, वहां पे थोड़ा सा बिजी थे। बट फिलहाल अब हम लोग वापस ट्रैक पे आ गए हैं। So we will start with chapter number eight. हम लोग बात करने वाले हैं साउंड चैप्टर की। ओके, और साउंड में अगर हम देखने जाए तो हम डिस्कस करेंगे कि भाई वेव क्या होता है, कितने प्रकार के वेव होते हैं, वेव की वेलोसिटी क्या होती है, उन वेलोसिटी मतलब वो जो वेलोसिटी है वो किन किन फैक्टर पे डिपेंड्स करती है, फिर डॉपलर इफेक्ट देखेंगे। ओके, ये सारा चीज हम लोग डिस्कस करेंगे ये चैप्टर में। तो बहुत बेहतरीन चैप्टर होने वाला है और थ्योरेटिकल चैप्टर होने वाला है, ये मजा आने वाला है। ओके, सो आज हम लोग क्या क्या देखेंगे, आज हम लोग टाइप्स ऑफ वेव देखेंगे, कॉमन प्रॉपर्टीज ऑफ वेव देखेंगे, ट्रांसवर्स वेव देखेंगे, लॉन्गिट्यूडनल वेव देखेंगे। ओके, इतना डिस्कशन आज हम लोग करेंगे। उसके बाद का जो टॉपिक रहेगा वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ओके, सो बुक और पेन लेके बैठ जाओ मस्त से और वन शॉट में वीडियो खत्म कर देना। ओके, और अगर वीडियो पसंद आ रहा है, वीडियो एंड तक देख रहे हो तो वीडियो को लाइक करो, चैनल पे फर्स्ट टाइम आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और दोस्तों को शेयर कर दो। ओके, चलो, तो let us start with a wave. Okay, तो सबसे पहला क्वेश्चन यह आता है कि व्हाट इज वेव। सबसे पहला सवाल आता है व्हाट इज वेव, वेव क्या है। चलो, what is wave, what is wave, wave क्या है अगर हम देखने जाए तो व्हाट इज वेव। यस, कहीं देखा है समुद्र में वेव, सब लोग ने देखा रहेगा। ओके, या फिर स्ट्रिंग को ऐसा ऐसा किया रहेगा तो स्ट्रिंग में ऐसा वेव आता है। ओके, वहां पे देखा रहेगा तुमने। ओके, तो वेव क्या है एक तरह का, it is nothing but a disturbance in a particular medium. मान लो एक तालाब है, ओके, एक लेक है। अब वो लेक में पानी एकदम स्टिल है, एकदम स्टिल, एकदम स्थिर पानी है, कुछ नहीं हो रहा है वहां पे। सिंपली हमने एक पत्थर लिया और उस पत्थर को उस तालाब में डाल दिया। अब जैसे ही वो पत्थर उस तालाब में जाएगा भाई, वहां पे क्या होगा, रिपल्स फॉर्म होंगे। देखा रहेगा तुम लोगों के, रिपल फॉर्मेशन होता है, यस और नो, मतलब बेसिकली वहां पे वेव फॉर्मेशन हो रहा है। अब वो वेव फॉर्मेशन किसकी वजह से हुआ, मैंने जब वो पत्थर उस तालाब में फेंका तो जैसे ही उस तालाब में वो पत्थर गया वैसे ही उस तालाब में वेव फॉर्मेशन हुआ। मतलब जैसे ही मैंने उस मीडियम को डिस्टर्ब किया, मैंने अपने सराउंडिंग के मीडियम को डिस्टर्ब किया, जैसे ही मैंने उसको डिस्टर्ब किया तो उसके अंदर क्या हुआ, वेव फॉर्म हुआ। ओके, और वो वेव कैसा है भाई, वेव अगर हम देखने जाए ना तो वो ऐसा वेव है जहां पे सिर्फ एनर्जी ट्रांसफर हो रही है, वहां पे एक्चुअल पार्टिकल का माइग्रेशन नहीं हो रहा। भाई ऐसा नहीं कि यहां का पार्टिकल उठ के एंड पे चला गया, ना ना ना, वहां का पार्टिकल वहीं पे, बस वो अपने बाजू वाले पार्टिकल को अपना एनर्जी ट्रांसफर कर रहा है। ओके, सो वेव It is a disturbance, it is a disturbance in a particular medium, okay, it is a disturbance in a particular medium created by, created by external factor, external factor, created by external factor in which only energy, energy, energy is propagated, propagated, not the particle. मतलब खाली एनर्जी ट्रैवल करेगी, आगे जाएगी, खाली पार्टिकल वहीं पे वहीं का रहेगा, पार्टिकल वहां से मूव करने वाला नहीं है, याद रखना। ओके, ये एक हम लोग एग्जांपल, अगर तुम्हारे घर पे एक रस्सी होगा तो टेक अ रोप, एक थ्रेड ले लो, उस पे एक, अ, गांठ मार दो बीच में, या फिर मार्कर से, अ, मार्क कर दो उस पे, और उसके बाद उस पे वेव प्रोड्यूस करो। अब देखो वेव तो जाएगा, बट जब तुम लोग उस वेव को रोक दोगे तो वो मार्कर का जो डॉट है वो वहीं का वहीं पे रहेगा। इसका मतलब यह है कि वहां पे उस पार्टिकल का कोई भी माइग्रेशन नहीं हुआ, सिर्फ वो पार्टिकल ऊपर नीचे हो रहा था, सिर्फ वो वाइब्रेट हो रहा था, सिर्फ वो ऑसिलेट हो रहा था, बस, बाकी एनर्जी आगे ट्रांसफर हो रही थी, बाकी एनर्जी आगे ट्रांसफर हो रही थी। क्लियर बात में आ रहा है एवरीवन, हाँ या ना? ओके, तो it is a disturbance in a particular medium created by external factor in which only energy is propagated, not the particle. Particle propagate नहीं होता। ओके, अब अगर हम लोग बात करें तो कितने प्रकार के वेव होते हैं, तो वी हैव जनरली थ्री प्रकार ऑफ वेव। सबसे पहला है तुम्हारा मैकेनिकल वेव, जिसके बारे में हम लोग पूरा डिस्कस करेंगे, मैकेनिकल वेव। सेकंड है तुम्हारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव में का हम लोग डिस्कशन करेंगे, बट ये कुछ मेरे ख्याल से चैप्टर नंबर 13 है। चैप्टर नंबर 13 पूरा का पूरा चैप्टर ही है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, तो वहां पे हम लोग उसके बारे में डिस्कस करेंगे। ओके, तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव जिसको हम लोग ईएम वेव भी बोलते हैं, और the third wave is your matter wave.
मैटर वेव भी हम लोग डिस्कस करेंगे, बट मैटर वेव कहां पे डिस्कस करेंगे? मैटर वेव जब तुम ट्वेल्थ में जाओगे, ट्वेल्थ में एक टॉपिक है तुमको, that is called as dual nature. तो डुअल नेचर में हम लोग डिस्कस करेंगे भाई मैटर वेव क्या होता है, क्यों जरूरत पड़ा एक नया वेव बनाने का। पहले ये दो वेव थे, मैकेनिकल वेव और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, और इससे ही काम चल जाता था। लास्ट में बाद में जाके मैटर वेव का इंट्रोड्यूस हुआ, भाई क्या क्यों मैटर वेव बनाना पड़ा, किसको मैटर वेव बोलते हैं, वो सारा पार्टिकल यहां, वो सारा डिस्कशन हम लोग डुअल नेचर में करेंगे जो कि ट्वेल्थ में है। ओके, मतलब फिलहाल हमको इस चैप्टर में बात करना है मैकेनिकल वेव के बारे में। किसके बारे में? मैकेनिकल वेव के बारे में बात करना है। ओके, तो जनरली अगर हम देखने जाए तो मैकेनिकल वेव क्या होता है, what is mechanical wave? Mechanical wave का मतलब होता है कि ऐसा wave which required a material medium to propagate. Okay, मतलब अगर उसको ट्रैवल करना है, it required, it required material medium, material medium, it require material medium to propagate, to propagate. Clear? It required a material medium to propagate. मतलब वहां पे सॉलिड होना, लिक्विड होना, गैस होना कंपलसरी है। अगर मान लो वैक्यूम है तो वैक्यूम में से मैकेनिकल वेव कभी भी प्रोपोगेट नहीं कर सकती। वैक्यूम में से जो वेव प्रोपोगेट कर सकता है वो तुम्हारा इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव वैक्यूम में से प्रोपोगेट कर सकता है, याद रखना। ओके, ये वैक्यूम में से प्रोपोगेट कर सकता है, can be propagated, can be propagated through vacuum. Okay, can be propagated through vacuum. ये वैक्यूम में से भी प्रोपोगेट कर सकता है तुम्हारा electromagnetic wave. But mechanical wave, भाई मैकेनिकल वेव को compulsory there has to be a requirement, वहां पे कंपलसरी रिक्वायरमेंट चाहिए ही चाहिए। किसके लिए? मैकेनिकल वेव। अगर तुम चाहते हो कि भाई मैकेनिकल वेव को तुम प्रोपोगेट कराना चाहते हो एक जगह से दूसरी जगह, तो तुमको वहां पे मटेरियल मीडियम होना कंपलसरी है। मटेरियल मीडियम मतलब लिक्विड, सॉलिड, गैस, ऐसा कुछ तो कुछ कुछ ना कुछ तो मीडियम होना जरूरी है। क्लियर बात में आ रहा है? तो जनरली तुम्हारा जो मैकेनिकल वेव होता है ना, वो दो प्रकार के मैकेनिकल वेव होते हैं। अगर हम देखने जाएं तो दो प्रकार के तुम्हारे मैकेनिकल वेव होते हैं। कौन कौन से प्रकार? सबसे पहला जो प्रकार होता है तुम्हारा मैकेनिकल वेव, तो तुम्हारा मैकेनिकल वेव जो होता है वो जनरली दो प्रकार का होता है। ओके, पहला प्रकार जो होता है तुम्हारा that is your longitudinal wave, longitudinal wave, और सेकंड जो प्रकार होता है वो होता है तुम्हारा ट्रांसवर्स वेव।
ओके, तुमको दो तरह के वेव मिलेंगे। मैकेनिकल वेव अगर हम देखने जाएं तो मैकेनिकल वेव में जनरली तुम लोग दो तरह के वेव देखोगे, that is one is your longitudinal wave and other one is your transverse wave. एक होता है लॉन्गिट्यूडनल वेव और एक होता है ट्रांसवर्स वेव। ओके, अब what is this longitudinal wave, what is this transverse wave, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। ओके, सो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, हम लोग सबसे पहले बात करते हैं ट्रांसवर्स वेव की, उसके बाद हम लोग बात करेंगे लॉन्गिट्यूडनल वेव की। ओके, तो let us talk about transverse wave. भाई क्या होता है transverse wave? Okay, let us talk about transverse wave. तो ट्रांसवर्स वेव क्या होता है अगर हम देखने जाएं तो तुम लोगों ने कभी स्ट्रिंग लिया होगा, स्ट्रिंग या फिर कभी धागा लिया होगा, या फिर कभी जिम में देखा रहेगा। ओके, वो देखा रहेगा स्ट्रिंग को ऐसे ऐसे करते हैं या सुनो ऐसे ऐसे ऑसिलेट करते हैं तो ऐसे ऐसे वेव बनता है। Okay, this is this is this is nothing but a transverse wave. ये तुम्हारा ट्रांसवर्स वेव है, बेसिक बेसिक ट्रांसवर्स वेव दिख रहा है, इसको ट्रांसवर्स वेव बोलते हैं। अब ये ट्रांसवर्स वेव क्यों है, क्या डेफिनेशन है, what is the definition of transverse wave. अब ध्यान से अगर तुम देखोगे ना तो यहां पे जो डिस्टर्बेंस क्रिएट हो रहा है वो ऐसे डायरेक्शन में क्रिएट हो रहा है। This is the direction of disturbance, disturbance, और this is the direction of propagation, this is the direction of propagation. मतलब बेसिकली हो क्या रहा है, हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, हम मान लो कि एक यहाँ पे स्ट्रिंग नहीं है, नहीं तो मैं तुमको बताता। मान लो कि अगर हमारे पास एक स्ट्रिंग है, ओके, सिंपली हमारे पास एक स्ट्रिंग है, मैं इसको ऐसे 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 डिस्टर्ब कर रहा हूं, मतलब बेसिकली मैं ये स्ट्रिंग को कहां मोशन कर रहा हूं, ऐसे ऐसे डिस्टर्ब कर रहा हूं। बट अगर जब मैं ऐसे ऐसे करूंगा ना तो यहाँ पे जो वेव है वो कुछ ऐसे ऐसे ट्रैवल करेगा। मान लो कि ये स्ट्रिंग है, मैं इसको ऐसे ऐसे डिस्टर्ब कर रहा हूं, ऐसे ऐसे डिस्टर्ब कर रहा हूं, या फिर जो वेव है वो ऐसे ट्रैवल कर रहा है। मतलब there is a perpendicular relation between disturbance and propagation. Okay, मतलब अगर मैं बोलने जाऊं तो मैं डिस्टर्बेंस ऐसे कर रहा हूं, बट जो प्रोपोगेशन हो रहा है वो ऐसे हो रहा है। सिंपली अगर मान लो टेक एग्जांपल, फिलहाल हमारे पास कुछ है नहीं एग्जांपल के लिए, हाँ और यही ले लेते ना सबसे बेहतरीन। ओके, वी हैव द, ये माइक का वायर है। अब मान लो ये सिंपली थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं इसको, चलेगा इतना बहुत है। ओके, मान लो ये तुम्हारा माइक का वायर है। अब देखो इस वायर को, ये स्ट्रिंग है, एकदम स्ट्रिंग, एकदम प्योर स्ट्रिंग है। अब मैं इसको ऐसे ऐसे डिस्टर्ब कर रहा हूं, मेरा मतलब डिस्टर्बेंस ऐसे हो रहा है, बट वेव कैसे फॉर्म होगा, देखो वेव इस डायरेक्शन में फॉर्म होगा, तुम लोग देख सकते हो। ओके, वेव वेव इस डायरेक्शन में फॉर्म, मतलब वेव इस डायरेक्शन में ट्रैवल कर रहा है। तो अगर मैं ऐसे ऐसे कर रहा हूं, इसको थोड़ा सा मेरे यहां पे लगा हुआ है, थोड़ा सा आवाज तुमको कम आएगा, ऐसा ऐसा है। ओके, अब ये ये ऐसा लूप बन रहा है, देखो हल्का सा क्रस्ट ट्रफ क्रस्ट ट्रफ तुमको दिख रहा होगा। So this is nothing but, this is nothing but ये क्या है, ये तुम्हारा ट्रांसवर्स वेव है। क्या है, ट्रांसवर्स वेव है। ओके, मतलब ट्रांसवर्स वेव में क्या होता है भाई, लूप फॉर्मेशन जो होता है, ऊपर वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, क्रस्ट बोलते हैं, और नीचे वाले को हम लोग क्या बोलते हैं, नीचे वाले को हम लोग फिलहाल ट्रफ बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो तुम्हारा मीडियम है वो दो पार्ट में डिवाइड हो जाता है, एक होता है तुम्हारा क्रस्ट वाला पार्ट, एक होता है तुम्हारा ट्रफ वाला पार्ट। ओके, तो व्हाट इज ट्रांसवर्स वेव, हम लोग बोल सकते हैं ट्रांसवर्स वेव क्या होता है। Okay, when when the disturbance, when the disturbance disturbance when the disturbance is perpendicular to the perpendicular to the perpendicular to the when the disturb, uh, disturbance disturbance मतलब भाई हम लोग उसको मीडियम को ऐसे डिस्टर्ब कर रहे हैं, इस डायरेक्शन में डिस्टर्ब कर रहे हैं, बट पार्टिकल मूव कैसे हो रहा है, मतलब जो एनर्जी है वो कैसे मूव हो रही है, वो इस डायरेक्शन में प्रोपोगेट हो रही है। तो when the disturbance is perpendicular to the propagation of wave, then the wave is called transverse wave. इसको हम लोग ट्रांसवर्स वेव बोलते हैं। ओके, ट्रांसवर्स वेव अगर हम देखने जाएं जनरली तो ट्रांसवर्स वेव क्या करता है भाई, ट्रांसवर्स वेव तुम्हारा जो मीडियम रहता है उसको दो पार्ट में डिवाइड कर देता है, one is your crust and one is your trough. Okay, तो it it divide the divide the it divide the medium divide the medium divide the medium in two part. एक हो जाता है तुम्हारा क्रस्ट और एक हो जाता है तुम्हारा ट्रफ। क्लियर? एक हो जाता है तुम्हारा क्रस्ट और एक हो जाता है तुम्हारा ट्रफ। क्लियर बात में आ रहा है, हाँ या ना? Okay, so when the disturbance is perpendicular to the propagation of wave, the wave is a transverse wave. उस समय तुम्हारा जो वेव होगा वो कौन सा वेव होगा, ट्रांसवर्स वेव होगा। क्लियर बात में आ रही है, हाँ या ना? पहला कहानी। सेकंड भाई, जब कभी भी ट्रांसवर्स वेव चलेगा तो जब वो ट्रैवल करेगा तो ड्यूरिंग दैट ट्रैवल वो मीडियम को दो पार्ट में डिवाइड करेगा, और वो दोनों पार्ट कौन सा है, एक है तुम्हारा क्रस्ट वाला पार्ट और एक है तुम्हारा ट्रफ वाला पार्ट। सेकंड बात में आ गया ये सोनो। ओके, अब जनरली ये ट्रैवल कहां कहां कर सकता है, ओके, मतलब अगर हम देखने जाएं तो ये प्रोपोगेट किसके थ्रू कर सकता है, ये जनरली प्रोपोगेट कर सकता है, अगर हम देखने जाएं तो ये सॉलिड में से प्रोपोगेट कर सकता है, एज वेल एज ये लिक्विड के सरफेस में से प्रोपोगेट कर सकता है। ये लिक्विड के अंदर प्रोपोगेट नहीं कर सकते, याद रखना। तुमने जब भी लहर देखा होगा ना, कभी अगर समुद्र में कभी लहर आते हुए देखा रहेगा ना, तो लहर सिर्फ तुमने ऊपर वाले सरफेस पे देखा रहेगा लहर आते हुए। कभी समुद्र के नीचे जाओ और नीचे जाके देखो, तुमको दिख रहा है लहर आते हुए, तुमको नहीं दिखेगा लहर आते हुए, ओके। तो जनरली ये स्ट्रिंग में प्रोपोगेट होता है, या फिर ये लिक्विड के जो अपर लेयर रहता है ना, उस लिक्विड के अपर लेयर में प्रोपोगेट कर सकता है, याद रखना, ओके। जनरली ये गैस में से उतना ज्यादा प्रोपोगेट, मतलब जनरली हम बोल सकते हैं ना के बराबर। ट्रांसवर्स वेव तुमको कभी भी गैस में से प्रोपोगेट होता हुआ नहीं मिलेगा, याद रखना। ये कभी गैस में से प्रोपोगेट नहीं होता है, ये सॉलिड में से प्रोपोगेट होता है या फिर लिक्विड के अपर लेयर, जो बाउंड्री वाला लेयर होता है ना, वहां से वो प्रोपोगेट होता है। दो ही जगह ये प्रोपोगेट होता है ट्रांसवर्स वेव। क्लियर बात समझ में आ रही है एवरीवन? हाँ या ना? कहानी समझ में आ रहा है? व्हाट इज ट्रांसवर्स वेव, बराबर? ओके, चलो अगला डिस्कशन भाई, अगला डिस्कशन अगर हम देखने जाएं तो next is your longitudinal wave. What is longitudinal wave? Okay, क्या होता है लॉन्गिट्यूडनल वेव? तो जनरली लॉन्गिट्यूडनल वेव का डेफिनेशन क्या है कि मान लो कि तुम जिस डायरेक्शन में उसको डिस्टर्बेंस दे रहे हो, तुम्हारा प्रोपोगेशन भी उसी डायरेक्शन में हो रहा है। मान लो ये तुम्हारा डिस्टर्बेंस है, ये तुम्हारा डिस्टर्बेंस है और उसका प्रोपोगेशन भी इसी डायरेक्शन में हो रहा है, यही तुम्हारा प्रोपोगेशन है, ये तेरा डिस्टर्बेंस है और यही तुम्हारा प्रोपोगेशन है, ये डिस्टर्बेंस है और यही प्रोपोगेशन है। इसका मतलब क्या है, देखो जरा, मान लो टेक एग्जांपल ऑफ स्प्रिंग, हम एक स्प्रिंग लेते हैं, क्या लेते हैं, एक स्प्रिंग लेते हैं, ओके। अब मैंने क्या किया, ये स्प्रिंग को हल्का सा धक्का दे दिया, क्या दिया, एक धक्का दे दिया। अब जैसे ही मैं स्प्रिंग को धक्का दूंगा ना, तो स्प्रिंग कैसे मूव होगा, स्प्रिंग में मूव होगा, वहां पे सबसे पहला कंप्रेशन होगा और फिर थोड़ी देर के लिए उसके ऊपर रेयरफ्रैक्शन होगा, फिर कंप्रेशन होगा, फिर रेयरफ्रैक्शन होगा, बेसिकली ऐसा, ओके। तो यहां पे अगर तुम देखोगे तो देखो स्प्रिंग थोड़ा सा कंप्रेस हो जा रहा है, तो यहां पे जो फिनोमिना हो रहा है this is called as compression, यहां पे हो रहा है कंप्रेशन, यहां पे वापस क्या हो रहा है, रेयरफ्रैक्शन। रेयरफ्रैक्शन का मतलब expansion, okay, this is your rarefaction. Rarefaction का मतलब एक्सपांशन। फिर क्या हो रहा है, वापस हो रहा है कंप्रेशन, वापस क्या हो रहा है, कंप्रेशन, और फिर वापस क्या हो रहा है, रेयरफ्रैक्शन। ओके, जनरली क्या हो रहा है, आ, इसको तुम लोग इमेजिन कर सकते हो कैसे, तुमने कभी अर्थवॉर्म को चलते हुए देखा रहेगा, ओके, जो अर्थवॉर्म का, अर्थवॉर्म का जो मोशन रहता है ना, उसी मोशन को यहाँ पे इमेजिन करो तो तुमको इमेजिन हो जाएगा कि भाई, अ, लॉन्गिट्यूडनल वेव क्या होता है। सबसे पहले वहाँ पे कंप्रेशन होता है, फिर एक्सपांशन, कंप्रेशन एक्सपांशन। कभी देखा है अर्थवॉर्म को चलते हुए? देखो सबसे पहले वो क्या करता है, कंप्रेशन करता है, सिकुड़ता है, उसके बाद एक्सपांड होता है, फिर सिकुड़ता है, फिर एक्सपांड होता है, सिकुड़ता है, एक्सपांड होता है। तो जनरली यहाँ पे क्या हो रहा है कि भाई एक बार कंप्रेशन होगा, फिर एक्सपांशन, कंप्रेशन फिर एक्सपांशन, कंप्रेशन फिर एक्सपांशन, ऐसे चलेगा। ओके, मतलब यहाँ पे क्या हो रहा है, देखो मैंने इस डायरेक्शन में धक्का दिया, इस डायरेक्शन में मैंने स्प्रिंग को कहाँ पे धक्का दिया, इस तरफ। अब धक्का भी इसी तरफ दिया और स्प्रिंग प्रोपोगेट किस तरफ हो रहा है, जो वेव है वो किस तरफ प्रोपोगेट हो रहा है, उसी तरफ प्रोपोगेट हो रहा है। मतलब जब कभी भी तुम्हारे डिस्टर्बेंस और प्रोपोगेशन दोनों पैरेलल रहे, डिस्टर्बेंस और प्रोपोगेशन क्या रहे, पैरेलल रहे, उस समय हम उसको कौन सा वेव बोलते हैं, उस समय हम उसको बोलते हैं लॉन्गिट्यूडनल वेव। कौन सा वेव बोलते हैं, लॉन्गिट्यूडनल वेव। ओके, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं, जो यहाँ पे सेम हम लोग ने डिफाइन किया था, when the disturbance is perpendicular के जगह क्या आ जाएगा, पैरेलल। ओके, याद रखना। ओके क्लियर, सो डिफाइन करेंगे, देखो जरा। So when, when disturbance, when disturbance, when disturbance is parallel, when disturbance is parallel to the, when disturbance is parallel to the propagation of wave, when disturbance is parallel to the propagation of wave, wave, then the wave, then the wave is called, wave को क्या बोलते हैं, longitudinal wave is called longitudinal, longitudinal, क्या बोलेंगे उसको, लॉन्गिट्यूडनल वेव बोलेंगे। Clear? When the disturbance is parallel to the propagation of wave, then the wave is called as longitudinal wave. Clear बात समझ आ गया है ना? और जब ये कभी भी ट्रैवल करेगा, जब ये कभी भी ट्रैवल करेगा तो भाई क्या होगा, आ, तुम्हारा जो मीडियम का प्रेशर होगा वो प्रेशर में वैरी होगा, मतलब प्रेशर और डेंसिटी वैरी होगी। ओके, यही चीज हम लोग अगर बोल सकते हैं, आ, ट्रांसवर्स वेव के टाइम, तो ट्रांसवर्स वेव के टाइम जब ट्रांसवर्स वेव ट्रैवल करता है ना, तो वहाँ पे मीडियम में प्रेशर और डेंसिटी में कोई फर्क नहीं पड़ता। मतलब मान लो कि अगर वो स्ट्रिंग में ट्रैवल कर रहा है तो स्ट्रिंग के डेंसिटी और प्रेशर में कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट जब तुम्हारा लॉन्गिट्यूडनल वेव ट्रैवल करता है ना, तो लॉन्गिट्यूडनल वेव क्या करता है भाई, डेंसिटी और प्रेशर को चेंज करता रहता है। देखो कंप्रेशन हुआ तो कंप्रेशन हुआ तो क्या हो गया, डेंसिटी बढ़ गई, और एक्सपांशन हुआ, रेयरफैक्शन हो गया तो डेंसिटी क्या हो गई, कम हो गई। ओके, यस और नो। प्रेशर आया यहाँ पे देखो, कंप्रेशन हुआ तो प्रेशर बढ़ गया, एक्सपांशन हुआ तो क्या हुआ, प्रेशर कम हो गया। मतलब यहाँ पे क्या होगा, when the longitudinal wave travel, the pressure of the medium and the density of the medium changes with respect to time. वो टाइम टू टाइम क्या होते रहेगा, चेंज होते रहेगा। यस और नो, क्लियर। और ये मीडियम को क्या करता है, दो पार्ट में डिवाइड कर देता है। कौन कौन सा, एक हो गया तुम्हारा कंप्रेशन वाला पार्ट और एक हो गया तुम्हारा रेयरफैक्शन वाला पार्ट। तो तुम वो भी पॉइंट में डाल सकते हो कि भाई।
It divide, it divide the medium into two part, that is one is compression, compression and rarefaction. Rarefaction का ही मतलब क्या होता है? रेयरफैक्शन का ही मतलब होता है तुम्हारा एक्सपांशन। ओके, रेयरफैक्शन का ही मतलब क्या होता है? एक्सपांशन। क्लियर बात समझ में आ रहा है? मतलब जब कभी भी तुम्हारा लॉन्गिट्यूडनल वेव ट्रैवल करेगा तो लॉन्गिट्यूडनल वेव जब ट्रैवल करेगा तो वो मीडियम को दो पार्ट में डिवाइड करेगा, एक जगह वो कंप्रेशन दिखाएगा और एक जगह वो रेयरफैक्शन दिखाएगा। अब जहां पे कंप्रेशन दिखाएगा भाई वहां पे मुझे पता है कि वहां पे प्रेशर इंक्रीज हो जाएगा। ओके, जहां पे एक्सपांशन होगा, जहां पे रेयरफैक्शन होगा, वहां पे क्या हो जाएगा? प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा। तो तुम ये पॉइंट भी ऐड कर सकते हो कि जब कभी भी तुम्हारा वेव ट्रैवल करता है the pressure and the density of the medium changes. Same यही चीज इसमें नहीं होता, ट्रांसवर्स वेव में ऐसा नहीं होता भाई। ट्रांसवर्स वेव में when the transverse wave is travel, जब कभी भी ट्रांसवर्स वेव ट्रैवल करता है तो मीडियम के प्रेशर और डेंसिटी में कोई भी फर्क नहीं पड़ता। बट वहीं पे अगर लॉन्गिट्यूडनल वेव ट्रैवल करेगा तो लॉन्गिट्यूडनल वेव जब ट्रैवल करेगा तो वो मीडियम के प्रेशर और डेंसिटी में कहीं ना कहीं चेंज करने का, मतलब कहीं ना कहीं वहां पे प्रेशर में और डेंसिटी में चेंज आएगा जब कभी भी लॉन्गिट्यूडनल वेव ट्रैवल करेगा। क्लियर बात समझ में आ रही है एवरीवन? हाँ या ना? कहानी थोड़ी बहुत समझ में आ रही है कि नहीं समझ में आ रही है? ओके, और क्या बता सकते हैं इसमें, देखो जरा, आ, और अगर कुछ हम देखने जाए, हाँ एक चीज है, एक फिनोमिना that is called as polarization. Okay, polarization का एक फिनोमिना है। तो तुम्हारा जो लॉन्गिट्यूडनल वेव है ना वो कभी पोलराइज्ड नहीं हो सकता। Okay, longitudinal wave can not be polarized. Okay, अब पोलराइज्ड का फिनोमिना क्या होता है? बेसिकली एक वर्टिकल स्लिट है, उस वर्टिकल स्लिट में से हम लोग क्या करते हैं, वेव को पास कराते हैं। तो तुम्हारा जो ट्रांसवर्स वेव है ना वो ट्रांसवर्स वेव को हम लोग अकॉर्डिंगली पोलराइज्ड कर सकते हैं, बट जो लॉन्गिट्यूडनल वेव होता है ना वो पोलराइज्ड नहीं होता। ओके, व्हाट इज पोलराइजेशन, ये ट्वेल्थ में वेव ऑप्टिक्स करके टॉपिक है, वहां पे हम लोग बेहतरीन तरीके से डिस्कस करने वाले हैं। तो बस फिलहाल इतना नोट डाउन कर लो कि भाई longitudinal wave can not be polarised and तुम्हारा ट्रांसवर्स वेव वो पोलराइज्ड हो सकता है। ट्रांसवर्स वेव को हम लोग पोलराइज्ड कर सकते हैं। क्लियर बात समझ में आ गया एवरीवन? हाँ या ना? कहानी समझ में आ गई? चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट इज बेसिक प्रॉपर्टी या फिर basic characteristics of wave. Wave के कुछ बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स, बेसिक uh, बोलते हैं ना प्रॉपर्टीज, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो सबसे पहला that is called as amplitude. सबसे पहला अगर हम लोग देखने जाएं तो सबसे पहला है तुम्हारा एम्पलीट्यूड। व्हाट इज एम्पलीट्यूड, क्या होता है एम्पलीट्यूड? ओके, तो क्या होता है एम्पलीट्यूड? एम्पलीट्यूड का मतलब क्या होता है कि मान लो कि अगर ये वेव है, this is the wave, okay, तो ये जो पार्टिकल हैं, यहां के जो पार्टिकल हैं ये कुछ ऐसे वाइब्रेट कर रहे हैं, बराबर। यहां वाला पार्टिकल कुछ ऐसे वाइब्रेट कर रहा है, यहां वाला पार्टिकल कुछ ऐसे वाइब्रेट कर रहा है। मतलब एक ऐसा पोजीशन है, एक ऐसा पोजीशन है जिस पोजीशन पे पार्टिकल अपना मैक्सिमम डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है, या फिर मैं ऐसा बोल सकता हूं पार्टिकल अपना मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट ट्रैवल कर रहा है, यस और no, and this is called as amplitude. तो amplitude is nothing but amplitude, it is maximum, it is maximum displacement of the particle, particle during oscillation, oscillation, during oscillation, okay, या फिर ड्यूरिंग प्रोपोगेशन, ड्यूरिंग प्रोपोगेशन भी तुम बोल सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्लियर। मतलब जब कभी भी तुम्हारा वेव चलेगा तो ये जो पार्टिकल है ये तो जगह पे ही ऐसा ऑसिलेट कर रहा है, बराबर। तो यहां पे जो मैक्सिमम डिस्टेंस वो ट्रैवल कर रहा है that is called as amplitude, that is called as amplitude. और ये एक तरह का क्या ही है भाई, एक तरह का ये डिस्टेंस है, तो इसका जो एसआई यूनिट रहेगा वो क्या ही रहेगा, इसका एसआई यूनिट रहेगा मीटर, ओके। तो एसआई यूनिट क्या ही रहेगा इसका, मीटर, ओके। एक तरह का ये डिस्टेंस है ना, ये कुछ अलग चीज नहीं है, ये मात्र एक डिस्टेंस है, ओके। क्लियर बात समझ में आ गया, एम्पलीट्यूड समझ में आ गया। Next frequency, okay, next is frequency. भाई what is frequency? Okay, frequency का मतलब होता है कि एक यूनिट टाइम में वेव ने कितने टाइम्स बार ऑसिलेट किया या फिर वाइब्रेट किया, ओके, मतलब कितना ऑसिलेशन हुआ एक यूनिट टाइम में, पर यूनिट टाइम में। That per unit time can be a second, that per unit time can be a minute, that per unit time, that fixed time में कि भाई एक फिक्स्ड टाइम में वेव ने कितना ऑसिलेशन किया। मान लो कि यहां पे कुछ वेव ने ऑसिलेशन किया कुछ ऐसे, ऐसा कुछ तो ऑसिलेशन है, तो अगर हम लोग काउंट करें तो देखो कितना हो जाएगा, एक दो तीन चार। मतलब मान लो वेव ने एक सेकंड में, एक सेकंड में, in one second, in one second चार ऑसिलेशन हुआ। कितना ऑसिलेशन हुआ? चार ऑसिलेशन हुआ। तो हम लोग बोलेंगे भाई फोर इज द फ्रीक्वेंसी, जो चार है वो चार उसकी फ्रीक्वेंसी है, मतलब एक सेकंड में उसने चार बार ऑसिलेट किया, तो that is called as frequency. उसको हम लोग क्या बोलेंगे, फ्रीक्वेंसी ऑफ द वेव, मतलब कितना फ्रीक्वेंट है वो, कितना फ्रीक्वेंट वो वाइब्रेशन कर रहा है, that is called as frequency. तो फ्रीक्वेंसी को हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे, फ्रीक्वेंसी को हम लोग डिफाइन करेंगे number of oscillation, number of Oscillation perform by wave, by wave in per unit second, per unit second, per unit second बोल लो या पर यूनिट टाइम बोल लो। जनरली हम लोग सेकंड में आ, उसको मेजर करते हैं तो उसको हम लोग सेकंड रखते हैं, तुम टाइम बोलोगे तो भी चलेगा, ओके। आ, और ये इसका जो यूनिट होता है वो सेकंड इनवर्स होता है, इसलिए इसको हम लोग हर्ट्स बोलते हैं। तो इसका जो एसआई यूनिट होता है उसको हम लोग बोल सकते हैं सेकंड इनवर्स, मतलब वन बाय सेकंड, और इसी चीज को हम लोग हर्ट्स बोलते हैं। साइंटिस्ट हैं, उनके नाम पे रखा गया, दैट इज हेनरिच हर्ट्स उनका नाम है, तो उनके नाम पे ये रखा गया, that is hertz. Clear? Okay, Heinrich Hertz के नाम पे रखा गया है। और फ्रीक्वेंसी टाइम पीरियड का ये होता है, क्या बोलते हैं, रेसिप्रोकल होता है। टाइम पीरियड हम लोग डिफाइन करने वाले हैं। Next is your time period. What is time period? तो जनरली टाइम पीरियड जो फ्रीक्वेंसी को जनरली हम लोग या फिर एफ से रिप्रेजेंट करते हैं या फिर एन से रिप्रेजेंट करते हैं या फिर न्यू से भी रिप्रेजेंट करते हैं। आ, एक हम लोग न्यू से भी रिप्रेजेंट करेंगे इसको, और न्यू, ओके, म्यू जैसे म्यू होता है, म्यू वैसे न्यू होता है, ओके। और टाइम पीरियड को जनरली हम लोग कैपिटल टी से रिप्रेजेंट करते हैं, याद रखना, ओके। टाइम पीरियड को हम लोग किससे रिप्रेजेंट करेंगे? कैपिटल टी से रिप्रेजेंट करेंगे। अगर तुमको याद होगा तो हम लोग ने time period of conical pendulum निकाला था, वहां पे हम लोग ने इसको कैपिटल टी से रिप्रेजेंट किया था। तो what is time period? Time period is nothing but a time taken, time taken by the, time taken by the wave to complete, to complete one oscillation. मतलब एक ऑसिलेशन करने में उसको कितना समय लगा, उसको बोलते हैं टाइम पीरियड, ओके। मतलब एक ऑसिलेशन करने के लिए उसको कितना समय लगा, मतलब एक ऑसिलेशन मतलब एक क्रस्ट और एक ट्रफ, एक क्रस्ट और एक ट्रफ उसको कंप्लीट करने के लिए कितना समय लगा, that is called as oscillation, that is called as time period. उस समय को हम लोग क्या बोलते हैं, उस समय को हम लोग टाइम पीरियड बोलते हैं, ओके। तो time taken by the wave to complete one oscillation, एक ऑसिलेशन कंप्लीट करने के लिए उसको कितना समय लगा, that is called as time period, that is called as time period. Clear है ना? इसका जो ये है, क्या बोलते हैं, एसआई यूनिट है, वो है सेकंड, ओके। और अगर रिलेशन देखने जाए हम लोग फ्रीक्वेंसी और टाइम पीरियड में रिलेशन देखने जाए तो ये दोनों एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं।
मतलब time period is equals to one by N और n is equals to one by time period. Okay, ये दो फॉर्मूला याद रखो, time period is, uh, one by N और n is equals to one by time period, ये दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल होते हैं, याद रखना। क्लियर? हाँ या ना? बात समझ में आ गया एवरीवन? हाँ या ना? ओके, टाइम पीरियड का एक और फॉर्मूला है जो in terms of angular frequency के फॉर्म में है, that is time period is equals to 2 pi by omega. Okay, तो ये भी एक फॉर्मूला है जो अपने को बहुत काम आता है, where omega is the angular frequency. ये ऑलरेडी हम लोग ने चैप्टर नंबर, अ, 3 में डिस्कस किया था सर्कुलर मोशन के time, angular frequency. Clear? Angular frequency, omega is your angular frequency, जिसको हम लोग रेडियन पर सेकंड में मेजर करते हैं। किसमें मेजर करते हैं? रेडियन पर सेकंड में हम लोग इसको मेजर करते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गया एवरीवन? T is equals to 2 pi by omega, है ना? फिलहाल हम लोग ने तीन चीज डिस्कस कर ली। Next is your wavelength. Okay, next is your wavelength. तो what is wavelength? Basically wavelength क्या होता है? तो वेवलेंथ तुम्हारा डिस्टेंस होता है, दो क्रस्ट के बीच का डिस्टेंस या फिर दो ट्रफ के बीच का distance. Okay, what is wavelength? Wavelength is nothing but a distance. Wavelength is nothing but a distance. ये डिस्टेंस है, किनके बीच का डिस्टेंस? दो क्रस्ट के बीच का डिस्टेंस या फिर दो ट्रफ के बीच का डिस्टेंस। मतलब मान लो कि भाई ये, ये, ये डिस्टेंस, तो ये तुम्हारे पास है, ये दो क्रस्ट है, तो दो क्रस्ट के बीच का डिस्टेंस होता है, तुम इसको वेवलेंथ बोल लो। ओके, या फिर दो ट्रफ के बीच का डिस्टेंस, जैसे ये, ये, ये तुम्हारा क्या है, ये दो ट्रफ है ना, तो या फिर इसके बीच का डिस्टेंस बोल लो। तो दोनों ही सेम डिस्टेंस है, दोनों ही क्या है, सेम डिस्टेंस है। क्लियर? तो यही तुम्हारा वेवलेंथ है, this is your wavelength, the distance between two successive, okay, या फिर एक कंप्लीट क्रस्ट और एक कंप्लीट ट्रफ ले लो, वो भी तुम्हारा वेवलेंथ होगा। तुम लोग अगर एक कंप्लीट क्रस्ट और एक कंप्लीट ट्रफ ले लोगे तो वो भी तुम्हारा क्या हो जाएगा, वेवलेंथ हो जाएगा। तो हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे wavelength? So the distance between the, the distance between the distance, distance between two successive trough और crust. Okay, the distance between two successive trough और crust is called as, is called as wavelength.
called as wavelength. Yes और नो? जनरली उसको हम लोग किससे रिप्रेजेंट करते हैं? लैम्बडा से रिप्रेजेंट करते हैं। This is the representation of wavelength. Wavelength को हम लोग लैम्बडा से रिप्रेजेंट करते हैं। This is the symbol of lambda. Clear बात समझ आ रहा है ना? ओके, बात समझ आ रहा है व्हाट इज वेवलेंथ? ओके, इसका जो एसआई यूनिट होगा वो क्या होगा? मीटर होगा। तो एसआई यूनिट इज, क्योंकि एक तरह का ये लेंथ है ना, एक तरह का ये डिस्टेंस है, तो SI unit is metre. Clear? Next is your wave velocity. Wave velocity, okay, so what is wave velocity? अगर हम देखने जाए तो वेलोसिटी क्या ही होती है, वेलोसिटी स्पीड क्या होता है? That is distance divide by time, हाँ या ना? तो अगर यहां पे हम लोग देखने जाएं तो वेव वेलोसिटी क्या बोल सकते हैं? वेव वेलोसिटी हम लोग बोल सकते हैं कि the distance, the wavelength, distance मतलब wavelength, the wavelength cover in unit time, unit time period, ऐसा बोल सकते हैं हम लोग। ओके, मतलब v is equals to, v is equals to lambda by t, बराबर। स्पीड का या वेलोसिटी का फॉर्मूला क्या हो जाएगा? V is equals to lambda by t, ये फॉर्मूला हो जाएगा भाई। ये कुछ नया नहीं है, ये कुछ नया फॉर्मूला नहीं है भाई। V is equals to distance divide by time, बस यहाँ पे जो डिस्टेंस है वो वेवलेंथ के फॉर्म में है और जो टाइम है वो टाइम पीरियड है। और मुझे पता है वन बाय टाइम पीरियड क्या होता है, वन बाय टाइम पीरियड होता है फ्रीक्वेंसी। तो हम लोग इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, that is v is equals to n lambda. और ये याद रखना रिलेशन बहुत काम का रिलेशन है। Okay, this is the velocity of wave, that is v is equals to n lambda. V is velocity, n is frequency and lambda is your wavelength. Okay, तो v is equals to n lambda. Clear बात समझ में आ गया एवरीवन? हाँ या ना? समझ में आ गया? Wavelength, wave velocity, amplitude, frequency, time period, समझ में आ गया सबको? यस और नो? ओके, कहानी समझ में आ गया? चलो बहुत बढ़िया। ओके, सो आज का लेक्चर क्या करेंगे हम लोग, यहीं पे वाइंड अप करेंगे। ओके, ज्यादा बड़ा नहीं करेंगे क्योंकि इंट्रोडक्शन लेक्चर है और सारा थेरोटिकल बात, सारा बेसिक डिस्कशन आज हम लोग खत्म किया इस चैप्टर में, इस लेक्चर में। ओके, तो क्या करना है, एक बार खुद से टेक्स्ट बुक रीड कर लेना या खुद से नोट्स बना लेना, खुद से मेन मेन जो पॉइंट है वो नोट डाउन कर लेना। ओके, और नोट्स जरूर बनाओ। तुम लोग नोट्स जो बोलते हो ना सर नोट्स आप प्रोवाइड करो, तुम लोग जितना अपना नोट्स बनाओगे उतना तुम्हारे लिए बहुत बेनिफिट होगा, याद रखना। क्लियर एवरीवन? चलो ओके, सो अगर वीडियो यहां तक देखा है तो क्या करना है भाई, वीडियो को लाइक करना है, चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और दोस्तों को शेयर कर देना। ओके, सो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। ओके, तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। सो आज का लेक्चर यहीं पे एंड करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। That's it for today. Thank you so much everyone.